हेलो फ्रेंड्स, आज बनाने वाले हैं ये chhole Ki Sabji होटल एंड रेस्टोरेंट स्टाइल में, बहुत ही टेस्टी और यमी। तो भाई ये बनाते हैं। सबसे पहले लिए है मैंने छोले, इनको मैं पानी डालकर छः से आठ घंटे के लिए भिगो कर रख दूँगी। फिर इनको दो तीन बार धोकर कुकर में डालूँगी। उसमें डालूँगी दो इलायची, खाने वाला सोडा और नमक। फिर डालूँगी मैं इसमें चाय की पत्ती का पानी। आप चाहें तो एक पोटली बनाकर भी डाल सकते हो जिसमें खड़े मसाले और चाय की पत्ती डाल सकते हो। बाद में आप इसको निकाल सकते हो, ये कलर के लिए होता है। फिर मैं इसको ढक्कन को बंद करके पाँच से छः सीटी लगा लूँगी। फिर रखूँगी मैं एक कढ़ाई, उसमें डालूँगी तेल। तेल गर्म होने के बाद उसमें डालूँगी मैं थोड़े से खड़े मसाले जैसे तेज़पत्ता, लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, दो तीन साबुत लाल मिर्च, दालचीनी और जीरा। फिर डालूँगी मैं इसमें अदरक के लच्छे और थोड़ा सा कुटा हुआ लहसुन। फिर डालूँगी मैं इसमें प्याज। प्याज को अच्छे से हल्का सा भून लूँगी। फिर इसमें हल्दी डालूँगी और इसको कंटिन्यूस चलाती रहूँगी ताकि हमारा मसाला लगे नहीं। प्याज को अच्छे से भुन जाने के बाद मैं डालूँगी इसमें टमाटर का पेस्ट। फिर उसको अच्छे से भूनूँगी। फिर डालूँगी मैं इसमें chholemasala और लाल मिर्च स्वाद अनुसार, धनिया पाउडर और कश्मीरी मिर्च पाउडर और इस मसाले को अच्छे से भून लूँगी। फिर डालूँगी मैं इसमें उबले हुए छोले और फिर इसको चार से पाँच मिनट के लिए अच्छे से पका लूँगी। फिर इसको एक बाउल में डालकर धनिया पत्ती, प्याज, ला हरी मिर्च डालकर सर्व करूँगी। आप इसे नान के साथ खाइए, भटूरे के साथ खाइए, पूरी के साथ खाइए, चावल के साथ खाइए, आपको बहुत ही टेस्टी और यमी लगेगा। video अगर आपको अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe. Thank you.